So hello guys, welcome back to my YouTube channel set time bound goal. This is Sandeep भैया। और गाइस ये वीडियो डेडिकेटेड है उन बच्चों के लिए जो Delhi से बीटेक करना चाहते हैं और Government Engineering Colleges से बीटेक करना चाहते हैं। अगर मैं इस वीडियो में बात करूं तो इस वीडियो में मैं लिस्ट देने वाला हूं टॉप 10 इंजीनियरिंग कॉलेज कॉलेजों की जो Delhi में, these are best engineering colleges of Delhi. कुछ ऐसे कॉलेजेस हैं जो काफ़ी हाई लेवल के हैं, उसके लिए आपको काफ़ी अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। कुछ ऐसे भी कॉलेज हैं जो बिना जेई के ही मिल जाते हैं और कुछ ऐसे भी कॉलेजेस हैं जिनको पाने के लिए जेई में बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं है, बहुत कम स्कोर पे भी यहाँ एडमिशन हो जाता है। कुछ कॉलेजों की फीस ऐसा है 5 से दस हज़ार पर एनम का है और कुछ कॉलेजों की फीस तो काफ़ी महंगी है। तो हर तरीके के कॉलेजों की बात मैं करने वाला हूँ, Delhi के टॉप 10 इंजीनियरिंग कॉलेज के बारे में बात करूंगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक अंदाजा हो जाएगा कि इसमें से कौन सा कॉलेज आपको मिल रहा है, क्योंकि हम यहाँ पे एक्चुअली में यही बात करेंगे कि आपके मौजूदा परसेंटाइल पर इसमें से कौन सा कॉलेज आपको मिलने की पॉसिबिलिटी रखता है, कौन सा कॉलेज मिल रहा है और अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपको एटलीस्ट कितना percentile next, next April attempt में टारगेट करना चाहिए, या फिर अगर आपकी रैंक आ गई है तो आप ये देख के पता कर सकें कि किस रैंक तक यहाँ एडमिशन हुआ था और आपका एडमिशन होने की यहाँ पर संभावना है या नहीं है। तो इस वीडियो को बहुत ही गौर के साथ देखिएगा, अमल करिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और सबसे बड़ी बात, आप जरूर बताइएगा कि इसमें से कौन से बीड कॉलेज पे एक डेडिकेटेड वीडियो आप चाहते हैं, क्योंकि मैं एक ही वीडियो में 10 कॉलेज के बारे में बताने वाला हूं, तो ऑब्वियसली थोड़ा सा शॉर्ट होगा। बट अगर कोई कॉलेज आपको पसंद आता है, आपके अकॉर्डिंग वो मिल भी रहा है, तो आप बताइएगा जरूर, हम उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे, तो वो डिपेंड करेगा आपके कमेंट बॉक्स पर। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। और वीडियो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात जरूर कहूंगा कि इस चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि पूरे काउंसलिंग में ये आपका पूरा पूरा सहयोग देने वाला है, बहुत हेल्प करने वाला है। This channel will be much helpful for you. तो आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइएगा ताकि मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, क्योंकि अगर नोटिफिकेशन मिस हुई तो हो सकता है कोई कोई काउंसिल किसी भी काउंसलिंग का ऐसा पार्ट आपसे मिस हो जाए जो आपके लिए बहुत जरूरी था। मेरी भी एडमिशन भले एक में लेना है पर वीडियो सारी देखनी पड़ेगी। ओके गाइस, मजाक कर रहा हूं। तो चलो गाइस शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को, और आपको अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिएगा। ओके गाइस, तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, मैं टेंथ नंबर से स्टार्ट करता हूँ, दसवां से स्टार्ट करता हूँ, फर्स्ट तक जाऊंगा। और फर्स्ट जाने के लिए भाई साहब पहले चैनल को, आ, चैनल पे लास्ट तक बने रहिएगा। और आप पहले कमेंट में गेस करके बताओ कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में क्या रैंकिंग मेरे को देनी चाहिए थी। हालांकि मैंने जो रैंकिंग दिया है अपने हिसाब से दिया, अपने सूझबूझ के हिसाब से हिसाब से दिया है, ये कोई ऑफिशियल रैंकिंग नहीं है, पहले मैं बता देता हूँ। और कोई किसी पर्टिकुलर कॉलेज का अगर कोई बच्चा देख रहा है तो यार तुम बिल्कुल बुरा मत मानना, ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं ताकि बच्चों को हेल्प मिल सके, सो that वो एक डिसाइड कर पाए कि कौन से कॉलेज को उन्हें ज्यादा प्रीफर करना चाहिए। ये ऑब्वियसली अगर बच्चे के मन में और भी चीजें हैं जैसे कि लोकेशन, एक्सपोजर, तो वो अपने हिसाब से रैंकिंग ऊपर नीचे कर सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो मैं बोल रहा हूं यही 100% सत्य है, बिल्कुल आ, मैं एक अपने अकॉर्डिंग बता रहा हूं कि क्या मैं होता तो चूज करता, एंड आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना। बट ठीक है, रैंकिंग मैंने ठीक तरीके से रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, Fees, placement, exposure, college life, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के मैंने बनाया है। तो दसवें नंबर का अपना कॉलेज है क्लस्टर इनोवेशन सेंटर CIC। भाई साहब एक, एक कॉलेज स्टार्टअप कल्चर को काफ़ी प्रमोट करता है। डीयू का एक कॉलेज है, पहले मैं बता देता हूं आपको, दिल्ली यूनिवर्सिटी। अब दिल्ली यूनिवर्सिटी में दो हो गए, एक सीआईसी है और एक दिल्ली यूनिवर्सिटी जेईई मेन से भी होता है। उसमें आपका कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल करके ऐसी तीन ब्रांचेज खुली हैं और उसका डिपार्टमेंट अलग है, उनकी फीस भी ज़्यादा है। पर सीआईसी में सिर्फ एक ही ब्रांच है, वो है information technology and mathematical innovation, IT N M I. बहुत शानदार ब्रांच है। क्लासिकल जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हुआ करती थी उसमें इन्होंने थोड़ा सा मैथमेटिक्स का बहुत ही शानदार टच दिया है। थोड़ा थोड़ा मुझे लगता है डेटा साइंस या एनालिटिक्स के तरफ ये इंक्लाइंड है। तो ये आपका जो ब्रांच है बहुत ही शानदार है। अगर आपको लग रहा हो कि भाई मेरे को फॉरेन में एमएस करना हो तो बिल्कुल इस ब्रांच में जाओ, एमटेक करना हो बिल्कुल इस ब्रांच में जाओ। ये कॉलेज की, अगर मैं इस कॉलेज की फीस की बात बारे में बात करूँ ना भाई, तो इस कॉलेज की जो फीस, ये कॉलेज की जो फीस है बहुत ही, that is very less, that is five thousand per semester, ten thousand per year. तो दस हजार में ये कॉलेज आपको बीटेक करा देगा। इस ये कॉलेज, इसका कैंपस बहुत बड़ा नहीं है, इसका कैंपस बहुत छोटा है और सिक्सटी नाइन एकड़ में है और ये दिल्ली नॉर्थ कैंपस में है, तो नॉर्थ तो भाई बढ़िया है, ठीक है। अगर मैं इस कॉलेज के बारे में बात करूं तो ये 2011 में बनाया गया था, 2015 में इसमें बीटेक कोर्स ऐड किया गया था और यहाँ एडमिशन का जो मोड है that is CUET, that is CUET. CUET से सीयूईटी के थ्रू आपका एडमिशन होता है और सीयूईटी में एडमिशन लेने के लिए आपको एक लैंग्वेज, एक लैंग्वेज प्लस आपको मैथ्स और जनरल टेस्ट देना है। फिजिक्स केमिस्ट्री का कोई लेना देना नहीं है, जनरल टेस्ट देना है। टोटल जो होगा 650 मार्क्स का होगा और 650 में से अगर आप 500 भी मार्क्स लेके आते हो तो यहाँ पर आपका एडमिशन हो जाता है, आपका यहाँ पे एडमिशन हो जाता है। नंबर ऑफ सीट्स बड़ा लेस है, देयर आर ओनली 55 सीट्स और इतने कम सीट में एडमिशन लेना ऐसा नहीं कि बहुत टफ हो जाएगा, क्योंकि क्या होता है शुरू में बहुत सारे बच्चे जेई वही वाले होते हैं जो सीट को ऑक्यूपाई कर लेते हैं, पर बाद में क्या होता है, मैंने जो मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ, बाद में सीटें धीरे धीरे कैंसिल करने लगते हैं क्योंकि इनको एनआईटीज या कोई अच्छा आईटी या किसी और स्टेट का कॉलेज मिलने लगता है, तो धीरे धीरे इनकी सीटें कैंसिल होने लगती हैं और बाद में सीटें स्पॉट राउंड में भरी जाती हैं। तो आप स्पॉट राउंड तक वेट करिएगा, ढाई सौ रुपये ही लगता है। अगर आपका पाँच सौ इवन चार सौ साढ़े चार सौ प्लस भी स्कोर आता है सीयूईटी में, तो आप एक काम करिएगा, काम ये करिएगा कि आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर जाकर यहाँ अप्लाई कर दीजिएगा, कर दीजिएगा। अलग से काउंसलिंग होता है, जब होगा तो मैं बता दूंगा। तो आपको क्या रहेगा ना कि अगर स्पॉट में भी आपका नाम आता है तो एडमिशन होने का चांस रहेगा। अब बात करते हैं यहाँ हॉस्टल की।
तो यहाँ हॉस्टल इनका खुद का नहीं है, लेकिन ये लोग दूसरे डिपार्टमेंट के साइंस के हॉस्टल में एडजस्ट करा देते हैं 10-15 बच्चों को हर साल, और गर्ल्स को ज़्यादा चांस रहता है कि हॉस्टल मिल जाए। तो जो डीयू के दूसरे डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ पर चांस रहता है कि हॉस्टल मिले, इनका खुद का हॉस्टल नहीं है। इनका एक और चीज़ भी नहीं है, वो है TPO, training and placement office. इनका खुद का कोई Placement सेल नहीं है। तो आप कहोगे कि भैया जो आप पैकेज वैकेज लिख के लेके आए वो कैसा है, तो देखो यार ये कोई ऑफिशियल पैकेज नहीं है, this is provided by students, वहाँ के बच्चे और गूगल से बात करके इंफॉर्मेशन निकली। कुछ बच्चे थर्टी वन एल पी ए भी कह रहे थे, बट इनका एवरेज पैकेज वही पता चला कि हाँ बढ़िया है। बच्चे फिर फिर बच्चों का Placement कैसे होता है, तुम्हारे मन में सवाल जेन्युइन आ रहा होगा कि जब टीपीओ ही नहीं है तो, तो Placement ऐसे होता है कि देखो दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक टीपीओ है, जनरल टीपीओ है, बच्चे उनके साथ बैठ सकते हैं। दूसरा, बच्चे अपने एलुमनाई नेटवर्क के थ्रू जाते हैं, और कुछ बच्चे यहाँ पे क्या करते हैं, आ, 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 कुछ बच्चे अपना ऑफ कैंपस भी फोड़ते हैं। और दूसरी बात, ज़्यादातर बच्चों का जो माइंडसेट होता है ना, वो माइंडसेट होता है आप, आपका मास्टर्स का, इनोवेशन का और स्टार्टअप का। तो बहुत सारे बच्चे इस पर ध्यान देते हैं। यहाँ की एक सबसे खूबसूरत चीज़ जो मुझे लगी, मैं बताता हूँ, मैं इस पर दो मिनट बोलूंगा, सबसे ज़्यादा बोलूंगा। ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत चीज़ ये लगी कि यहाँ हर ईयर में, हर हर साल आपके लिए इंटर्नशिप मस्ट है और इंटर्नशिप का इवेल्युएशन होता है। ये लोग इवेल्युएट करते हैं। ज़्यादातर Engineering college में ऐसा कोई इवेल्युएशन नहीं होता है नॉर्मली, पर यहाँ इंटर्नशिप मस्ट है ओवर, वो भी हर एक साल। और, और यही रीज़न है कि यहाँ के बच्चों बच्चे इंटर्नशिप पे ज़्यादा फोकस करते हैं, क्योंकि उसके इनके इन, इनके करिकुलम में उसका मार्क्स है। और जिन बच्चों को इंटर्नशिप, पहली बात तो प्रोफेसर्स के ही थ्रू बहुत सारे बच्चों को इंटर्नशिप मिल जाती है, जिनको नहीं मिलता है उनको प्रोफेसर अपने अंडर में ही एवरी ईयर इंटर्नशिप्स कराते हैं। एक इनकी डेडिकेटेड बिल्डिंग है, पचपन लोगों का स्ट्रेंथ रहता है, मतलब बहुत ही शानदार है। ऐसा नहीं है कि मतलब आ, अच्छा नहीं है। कैंपस वगैरह के बारे में मैंने जब बच्चों से बात की तो सबका पॉजिटिव फीडबैक था, पॉजिटिव कहना था कि यहाँ के प्रोफेसर काफ़ी ज़्यादा क्या इंटरेक्ट करते हैं बच्चों से, और जूनियर और सीनियर के बीच का भी इंटरेक्शन बहुत ही बढ़िया है। बस प्रॉब्लम है टीपीओ नहीं है। टीपीओ ये लोग, इनका कहना है कि इसलिए नहीं रखते हैं क्योंकि ये स्टार्टअप कल्चर को बढ़ावा देना चाहते हैं, नौकरी लो नहीं नौकरी दो। और दूसरा जो चीज़ है जो इनके लिए थोड़ा सा है वो ये है कि यहाँ पे हॉस्टल की प्रॉब्लम है, तो ये चीज़ है। बाकी फीस वगैरह काफ़ी कम है। हाँ, एक बात और मैं बताऊंगा, यहाँ कोडिंग कल्चर बहुत आ, शानदार है। अगर मैं कोडिंग कल्चर के बारे में बात करूं तो हर साल गूगल एक गूगल समर ऑफ कोड क्या कहते हैं उसको, जी जीएसओसी कराता है, और हर साल दो से तीन बच्चे जीएसओसी में हर बार दो से तीन बच्चे यहाँ पे सेलेक्ट होते ही होते हैं। तो ये रहा सीआईसी के बारे में। तो सीआईसी ठीक है, प्रॉब्लम भी मैं आपको बता दिया, बाकी आपकी चॉइस है किस रैंक तक मिल जाएगा मैंने ये भी बता दिया। सीयूईटी का आपको एग्जाम देना होगा, इन तीन सब्जेक्ट का एग्जाम आपको होगा, कोई भी लैंग्वेज पकड़ लीजिए, इंग्लिश, मैथ्स या जनरल टेस्ट या जो भी है आप उसे पकड़ के इस बार सीयूईटी का एग्जाम दीजिए। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है अपना जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय, दैट इज जेएनयू। जेएनयू सबको पता है, बहुत ही पॉपुलर कॉलेज है, है ना। अगर मैं बात करूं यूनिवर्सिटी लेवल पर तो यूनिवर्सिटी वाइज ये रैंक 2 पर है, इंडिया के दूसरी सबसे बढ़िया यूनिवर्सिटी है और ओवरऑल 10th पर है और इंजीनियरिंग में अभी इसका कोई रैंकिंग नहीं है। रीजन है कि अभी अभी तो स्टार्ट हुआ है, 2018 में स्टार्ट हुआ है। यहाँ पर सिर्फ दो ही कोर्सेज हैं, एक है कंप्यूटर साइंस और एक है इलेक्ट्रॉनिक्स, वो भी इंटीग्रेटेड कोर्स है, बीटेक प्लस एमटेक एक साथ कराता है। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि भैया नहीं मैं बीटेक के बाद छोड़ना चाहता हूँ और बीटेक के बाद डिग्री बीटेक लेना चाहता हूँ, तो आप बीटेक की डिग्री लेके स्किप कर सकते हो, एग्जिट कर सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। और अब बात करते हैं यहाँ के Placement के बारे में। तो देखो हाईएस्ट पैकेज लास्ट ईयर का 33 एलपीए था, एवरेज पैकेज 11 लाख और मीडियम सैलरी 6 एलपीए के आसपास का था। अगर मैं बात करूं कंप्यूटर साइंस का तो यहाँ पे एक जीएफटीआई है, एक जीएफटीआई है, तो एडमिशन जो मिलता है जेईई मेन के मार्क्स के बेसिस पे मिलता है। जोसा एंड सीसैब आपको कराना पड़ता है, जोसा एंड सीसैब की काउंसलिंग आपको करानी पड़ती है। और अगर आपको इस काउंसलिंग के बारे में आइडिया नहीं है, आपको लग रहा है कि भैया आप मेरी ये काउंसलिंग कर दो, तो कोई बात नहीं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, हमारा काउंसलिंग प्रोग्राम ऑलरेडी चल रहा है और ये जल्दी ही सेकंड राउंड का रिजल्ट आते आते सारा क्लोज हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे लोग सीट बुक कर चुके हैं और धीरे धीरे हमारी सीटें सारी बुक हो जाएंगी। तो आप बिल्कुल आप भी एक सीट बुक कर सकते हो ताकि हम आपकी काउंसलिंग करा सकें। ओके, अगर आप हमारे थ्रू कराना चाहते हो तो, अगर आप खुद से करना चाहते हो तो definitely absolutely you can do by yourself also, but ये होता है कि एक सुपरविजन या किसी के गाइडेंस में हो जाए तो ज्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि आपको हर कॉलेज की नॉलेज नहीं होगी, बट हमें है, डोंट वरी गाइस। ओके, अगर मैं बात करूं Cut off एनालिसिस की तो देखो 33,000 पे कंप्यूटर साइंस लास्ट ईयर सीसैब राउंड में बंद हुई थी और इलेक्ट्रॉनिक्स 45,000 पे जाके बंद हुई थी। ये मैं सीआरएल रैंक बता रहा हूं किसकी, सीआरएल रैंक बता रहा हूं किसकी, जनरल की। अब अगर मैं बात करूं ओबीसी की ना, तो ओबीसी पिछली बार 45,000 तक सीएसई दिया था ओबीसी वालों ने और 60,000 तक आपका लगभग लगभग 60,000 तक आपको ईसी मिल गया था। अगर मैं जनरल के लिए बताऊं कि अगर आपको एडमिशन लेना है तो अगर आपकी 97 परसेंटाइल से ज्यादा है तो आप यहाँ पे बिल्कुल सीएससी एक्सपेक्ट कर सकते हैं और आपकी 96 परसेंटाइल से थोड़ा बहुत इधर उधर भी है एज अ जनरल कैंडिडेट तो भी आप इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं और आप जरूर सीसैब के काउंसलिंग में बैठिएगा। अगर आप ओबीसी हैं और आपके 94 परसेंटाइल तक भी हैं तो भी आप क्या करिएगा, सीसैब राउंड 2 तक बिल्कुल वेट करिएगा। ऐसा नहीं है कि मैदान छोड़ के भाग गए, नहीं, मैदान छोड़ के नहीं भागना है, लड़ना है जब तक चांस हो एडमिशन का, बिल्कुल अप्लाई करके क-, करे रहिएगा, अड़े रहिएगा। ऐसा नहीं करना है कि यार मेरे को तो ये मिल ही नहीं रहा है चलो अपन लोग भागते हैं, ऐसा नहीं, ठीक है। अब उसके बाद जो, अ, 8वें नंबर का कॉलेज है, अ, दैट इज इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी का main campus, that is USICET। USICET, अब देखो, अ, यू, अ, जीजीएसआईपीयू में सिर्फ दो ही गवर्नमेंट कॉलेज हैं, एक यूएसआईसीटी और एक इसका दूसरा कैंपस यूएसआर है। यूएसआर तो अभी नया नया स्टार्ट हुआ है, but now I am going to discuss about USICET। यहाँ पे भी वही है, बीटेक प्लस एमटेक का इंटीग्रेटेड कोर्स है, पर अगर आपको एग्जिट लेनी है तो बीटेक के बाद आप एग्जिट ले सकते हो 4 साल के बाद, और अगर आप एक साल और रुक जाओगे तो बीटेक प्लस एमटेक की एक साथ डिग्री मिल जाएगी आपको। इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में और इसका मोड ऑफ एडमिशन है दैट इज जीजीएसआईपीयू, जीजीएसआईपीयू की काउंसलिंग।
जीजीएस आईपीयू की काउंसलिंग, और आपको एग्जाम देना होगा जेईई मेन का। पहले आप जेईई मेन का एग्जाम देंगे और जीजीएस आईपीयू का आप फॉर्म भी भरा जा रहा है, तो आप जीजीएस आईपीयू के का फॉर्म जाके पहले भरेंगे। अब देखना इनका इनका कॉम्प्लिकेशन देखना, पहले ये लोग बोलते हैं कि जेईई मेन का एग्जाम दे लो, उसके बाद हमारे यहाँ आके फालतू का फॉर्म भर लो, और उसके बाद फिर काउंसलिंग फॉर्म भरना और फिर काउंसलिंग शुरू होगी। तो देखो हजार रुपए तो फॉर्म भरने में जाएंगे और पांच सौ रुपए काउंसलिंग में जाएंगे, तो पंद्रह सौ का तुम्हारा इन पंद्रह सौ देख के आप यहाँ काउंसलिंग स्टार्ट करवा सकते हो जीजीएस आईपीयू में। अगर मैं बात करूं Fees structure की तो one point three eight lakh per year और हॉस्टल फीस पचास हजार पर ईयर, ठीक है, तो बहुत महंगा नहीं है, ठीक है, लिया जा सकता है। एनआईआरएफ की बात करूं, एनआईआरएफ रैंकिंग होती है, एन एनआईआरएफ रैंकिंग होती है जो गवर्नमेंट एमएचआरडी के द्वारा डिसाइड की जाती है। हर डिपार्टमेंट की अलग अलग होती है, ओवरऑल अलग होगी, इंजीनियरिंग का अलग होगा, मेडिकल का अलग होगा, एमबीए का अलग होगा। तो मैं वही तुम्हें दिखाना चाह रहा हूँ। यूनिवर्सिटी लेवल पे that is on 79 और ओवरऑल that is on 99। अगर मैं बात करूं कि नंबर ऑफ एनआईआरएफ डेटा के अकॉर्डिंग यहां से नंबर लास्ट बैच में इनके यहाँ दो सौ छिहत्तर बच्चे ग्रेजुएट हुए थे और मुझसे उसमें से एक सौ पैंसठ बच्चे प्लेस्ड हुए थे। तो इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि कितने बच्चे प्लेस्ड हो रहे हैं और कितने नहीं हो रहे हैं। अगर मैं एवरेज पैकेज की बात करूं तो बारह एलपीए है, बारह एलपीए है। मीडियम सैलरी की बात करूं तो that is ten LPA और हाईएस्ट पैकेज की बात करूं तो that is forty five LPA. ध्यान रखिएगा एवरेज पैकेज और मीडियम सैलरी में डिफरेंस होता है। अगर मैं बोल रहा हूं कि एवरेज पैकेज किसी का दस एलपीए है, इसका मतलब यह है कि जितने लोगों का Placement है उनका हमने एवरेज ले लिया। एवरेज निकालना सबको आता ही होगा। अगर N number of candidates placed हुए हैं तो एन नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के Placement को जोड़ के एन से भाग दे दीजिए, एवरेज निकल जाएगा। लेकिन मीडियन सैलरी का मतलब ही हुआ, अगर मीडियन सैलरी दस एलपीए है, इसका मतलब यह है कि अगर यहां पर मान लीजिए बीस लोग हैं और बीस लोगों का मीडियन सैलरी दस है, तो इसका मतलब दस लोग ऐसे हैं जो दस लाख से ज़्यादा की सैलरी पा रहे हैं और दस लोग ऐसे हैं जो दस lakh ten L P A, ten lakh per annum से कम की सैलरी पा रहे हैं। तो मीडियन सैलरी और इसमें फर्क होता है, इसको भी आप समझते चलिएगा। हाईएस्ट पैकेज 45 एलपीए था। यहाँ पे जो कोर्स ऑफर किया जाता है वो सीएस है, IT है और ईसी है, डुअल मतलब बीटेक प्लस एमटेक। यहाँ पे इन ब्रांचेस का मैंने आपको Cut Off का आइडिया दे दिया है। होम स्टेट वालों को दबा दबा के फायदा होता है, डिफेंस कैटेगरी वालों को फुल फायदा होने वाला है, गर्ल्स को भी अच्छा खासा फायदा होने वाला है। तो अगर आप उनका रिजर्वेशन अलग है, मैं ये जो Cut Off लिखा हुआ हूँ ये जनरल का लिखा हुआ हूँ, अगर हर कैटेगरी का लिख जाता तो फिर तो पूरा भर जाता, सिर्फ एक ही में पूरा टाइम निकल जाता। तो I am just telling कि एक आइडिया आपको मिल जाए। तो अगर मैं बात करूं होम स्टेट का तो 85% सीट होम स्टेट के लिए रिजर्व्ड है। अब यहां पे आपको सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है अगर आपने दिल्ली से पढ़ाई करी है। अगर आप बाहर गए और दिल्ली से पढ़ भी लिए ना, national territory, national capital territory में अगर आप पढ़ भी लेते हैं तो भी आपको ये लोग क्या करेंगे, दिल्ली का कोटा दे देंगे। तो जब बहुत बार पेरेंट्स मुझसे आते हैं, बोलते हैं भैया मैं गाजियाबाद नोएडा में रहता हूं, बच्चे को कहाँ पढ़ाऊं, जब कक्षा इलेवंथ में आते हैं तो मैं कहता हूं कि तुम दिल्ली में पढ़ाओ, चाहे जिस भी स्कूल में पढ़ाना है। फायदा क्या होगा कि अगर आपका बच्चा जेईई में बहुत अच्छा नहीं भी कर पाया ना, कोई बात नहीं, हम दो फायदा लेंगे। एक तो आपका स्टेट कोटा लगाएंगे यूपी का, और दूसरा जब हम जैक दिल्ली जीजीएस आईपीयू में पढ़ाएंगे तो क्या कोटा लगाएंगे, फिर दिल्ली का कोटा लगाएंगे, मतलब दोनों हाथ में लड्डू। तो थोड़ा सा मैं बोलता हूं कि आपका जब बच्चा कक्षा दस में हो ना, तभी हमसे मिलवाओ, कुछ स्टेप्स लो, काउंसलिंग करवाओ, ताकि फायदा रहे। आप अगर बच्चा आपका कभी थोड़ा कमजोर भी पड़े ना, तो आपके जो पहले के लिए गए डिसीजंस हैं वो उसके लिए फलदायी रहे, ये बात जरूर ध्यान रखिएगा। पेरेंट्स को भी थोड़ा सा सजग होकर रहना चाहिए। अब जिन बच्चों ने, जो यूपी के लोग, नोएडा, गाजियाबाद या कहीं के लोग जो अपने बच्चे को Delhi में पढ़ाते हैं ना, उनको काउंसलिंग में बहुत मजा आता है। क्यों? क्योंकि तुम देख लो, यहाँ सत्रह हजार पे सीएससी मिल रही है, वहां इकतीस हजार पे सीएससी मिल रही है, यहाँ बाईस हजार पे आईटी मिल रही है, वहां चालीस हजार पे आईटी मिल रही है, दो गुने से भी ज्यादा रैंक है कि नहीं? देख रहे हो उनको कितना मजा आ रहा होगा, समझ रहे हो कि नहीं? समझ रहे हो ना? तो यही कहा जाता है, टाइम टाइम के साथ सही डिसीजन लेना चाहिए। अब कुछ लोग होंगे जो काउंसलिंग के टाइम पे दिमाग नहीं लगाएंगे, रिसर्च करके अपने बच्चे को एडमिशन नहीं दिलाएंगे। कुछ लोग ये पहले से मान के बैठ जाएंगे कि अरे मेरे बच्चे की परसेंटाइल बड़ा लो है यार, उसका तो कहीं एडमिशन ही नहीं होगा। यही तो गलती है, ये आप आपने देखा ही नहीं, आपने थोड़ा रिसर्च किए होते। अगर आपको रिसर्च करना चाहिए, बच्चे को भी रिसर्च करना चाहिए और आपको भी करना चाहिए। और बहुत बार ऐसे पेरेंट्स मेरे पास आते हैं जो खुद बहुत रिसर्च करते हैं, क्योंकि भाई बच्चों के जीवन का सवाल है। अगर आप जी बच्चे को पढ़ाने के लिए दो लाख रुपए झोंक सकते हैं, तो क्या आप काउंसलिंग में एक दो हजार खर्च नहीं कर सकते हैं? ऑब्वियस सी बात है ना, क्योंकि आज से चार साल, अब यहां से लेके चार साल तक बच्चा बीटेक करेगा, और बीटेक की फीस आप देख ही रहे हैं, इसकी फीस देख लीजिए 1.38 लाख, हॉस्टल फीस अलग, उसके बाद से भी लग, फीस लगता ही रहेगा, खर्चा पानी अलग है ना। तो पूरे यहां आपका आज का डिसीजन इसके चार साल को डिसाइड करने वाला है, तो सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा, चाहे आप जैसे भी डिसीजन लें, आप खुद रिसर्च करिए, किसी एक्सपर्ट, किसी बंदे को बुला के रिसर्च करवाइए, जैसे भी करना है, लेकिन सोच समझ के एडमिशन लीजिएगा, क्योंकि यहां से अब आपका पैसा देना शुरू होगा, है ना। चार साल तक आपको बच्चे को पढ़ाना है, और बच्चा जिस एनवायरनमेंट में जा रहा है ये भी डिपेंड करेगा आज के डिसीजन पर कि आपने कॉलेज क्या चूज किया, या अगर तुम स्टूडेंट हो तो तुमने क्या चूज किया कॉलेज आज, इस पे बहुत सारी चीजें डिपेंडेंट हो जाती हैं। तो अगर मैं बात करूं तो Delhi वालों को देखो दबा दबा के फायदा हो रहा है। अगर मैं परसेंटाइल की बात करूं, आप होम स्टेट से हो तो यहां पे अगर 95 परसेंटाइल प्लस भी है तो आप यहां पर एडमिशन लेने के लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। बहुत हद तक चांस है कि लास्ट राउंड तक जाते जाते इधर एडमिशन हो जाए यूएसआईसीटी में। अगर मैं बात करूं अदर स्टेट कैंडिडेट का, तो कम से कम 97 टू 98 परसेंटाइल आपकी है, तो बहुत हद तक चांस है कि आपका आराम से यहाँ पे हो जाएगा, तो ट्राई फॉर that. सातवें नंबर पर अपना है कॉलेज प्यारा दुलारिया जामिया मिलिया इस्लामिया। मैं ऑलरेडी इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, अब मैं इस पर ज्यादा बात आज नहीं करूंगा, ठीक है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं, एस्टेब्लिश किया था 1920 में, 100 साल से ज्यादा हो गए हैं इसको। कैंपस एरिया दो सौ चौवन एकड़ है, काफी बढ़िया है, मेट्रो इसके बीचों बीच से जाती है। Mode of admission JEE main, एक ही प्रॉब्लम मैंने यहाँ बताई थी, यहाँ हॉस्टल की प्रॉब्लम है, हॉस्टल की शॉर्टेज है, मात्र 30% बच्चे भी ऐसे नहीं होंगे जिनको हॉस्टल मिल पाती है। और दूसरा थोड़ा सा इस्लामिक कल्चर आपको देखना मिलेगा, तो इस्लामिक कल्चर अगर आपको देखने को मिल रहा है तो आप अपने कल्चर को भी देखिए कि आपके लिए सुटेबल है या नहीं है, थोड़ा सा ये चीज तो आपको देखने को मिल ही सकता है। Fees structure सोलह हजार एक सौ पचास रुपए पर ईयर है, इतने कम फीस में ये लोग बीटेक करा रहे हैं। लेकिन लेकिन रुकिए, इन्होंने तीन नए ब्रांच लॉन्च कर दिए हैं, जैसे एक सीएससी इलेक्ट्रिकल विद सीएससी, उसको हम सेल्फ फाइनेंस बोलेंगे, सेल्फ फाइनेंस बोलेंगे, एक इलेक्ट्रिकल एंड सीएसई और CSE and data science, data science, और तीसरा वीएलएसआई, ईसी इन वीएलएसआई। ये तीन नए ब्रांच इन्होंने स्टार्ट किए हैं। अगर मैं यूनिवर्सिटी की ओवर, ओवरऑल रैंकिंग की बात करूं तो 12 रैंक है और यूनिवर्सिटी ओवरऑल रैंकिंग 12 है और यूनिवर्सिटी लेवल पर रैंकिंग 3 है। और अगर मैं सिर्फ इंजीनियरिंग के रैंकिंग की बात करूं, क्योंकि मेरे को यूनिवर्सिटी या ओवरऑल रैंकिंग से क्या मतलब साहब, मैं तो इंजीनियरिंग करने जा रहा हूं, तो इंजीनियरिंग में इसकी रैंकिंग क्या है, तो इंजीनियरिंग में इसकी रैंकिंग है 27। तो इंडिया के टॉप 27 इंजीनियरिंग कॉलेजों में से एक है आपका जामिया मिलिया इस्लामिया। लास्ट ईयर यहां से 350 बच्चे ग्रेजुएट हुए थे, जिसमें से दो सौ सत्तर बच्चे, 270 के आसपास बच्चे प्लेस्ड हो गए थे। अगर मैं मीडियन सैलरी की बात करूं जामिया मिलिया इस्लामिया की, तो that is 7.5 LPA, highest package 59.91 LPA। और ये डेटा बहुत ही एक्यूरेट है, ये डेटा मैंने निकाला था, आपको दिखाया भी था, वहीं के बच्चों से मैंने वहां के टीपी ऑफिस से मंगवाया था। And this is all about Jamia Millia Islamia. अब कुछ बच्चे कह रहे थे कि भैया एक बात बताइए, मेरे को ना एडमिशन चाहिए जामिया मिलिया इस्लामिया में, अब चूंकि इसका फॉर्म चल रहा है और पूरे मार्च मार्च तक फॉर्म भरा जाएगा, अगर आप पहले फॉर्म नहीं भरते हैं तो बाद में counselling के लिए आप एलिजिबल नहीं रहेंगे, बात समझिए। तो बच्चे कह रहे थे भैया आप एक काम करिए, मुझे बता दीजिए कि जामिया का चॉइस प्रेफरेंस क्या रखूं। तो देखो मैं दो तरीके के लोगों को बता रहा हूं। अगर आपके पास बिल्कुल पैसा नहीं है, आपके पास बिल्कुल पैसा नहीं है तो आप सेल्फ फाइनेंस ब्रांच को ऑब्वियसली अफोर्ड नहीं कर पाओगे, क्योंकि सेल्फ फाइनेंस ब्रांच की फीस है 1.5 लाख रुपए, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास पैसा नहीं है तब क्या करना चाहिए, एंड अगर आपको पैसों की नो प्रॉब्लम, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तब क्या करना चाहिए। अगर आपको पैसों की प्रॉब्लम है, अगर पैसों की प्रॉब्लम है तो आपको सीधा सीधा क्या करना है, वही आपको सबसे पहले सीएससी रखना है, सीएससी रखना है, दूसरा क्या रखना है, ईसी रखना है, तीसरा क्या रखना है, इलेक्ट्रिकल रखना है, चौथा क्या रखना है, सिविल रखना है, पांचवा क्या रखना है, मैकेनिकल रखना है। ये उस केस में है जब आपको पैसे की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, आप 1.5 लाख रुपए जामिया को नहीं दे सकते हो, क्योंकि सेल्फ फाइनेंस अभी नया लॉन्च हुआ है, अभी थोड़ा उसमें टाइम लगेगा, ठीक है। सेल्फ फाइनेंस अभी नया लॉन्च हुआ है, टाइम लगेगा, उसको नैक वैक से एक्रेडिटेशन नहीं मिला है ऑब्वियसली। अब चूंकि यूनिवर्सिटी ने लॉन्च किया है तो एआईसीटी अप्रूव्ड है यूनिवर्सिटी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अब बात तो ये चलो ठीक है अपनी, आ, ये उनके लिए जिनके पास पैसा नहीं है, लेकिन अगर आपको पैसे वैसे से कोई लेना देना नहीं है तो मैं आपको कुछ बात बताता हूँ। पहले नंबर पे आप सीएससी रखिएगा, दूसरे नंबर पे आप ईसी रख सकते हैं, या आप चाहें तो सीएससी विद डेटा साइंस भी रख सकते हैं, ठीक है, ये आपकी चॉइस होगी। तीसरे नंबर पे आप इलेक्ट्रिकल रख सकते हैं, चौथे नंबर पे ईसी इन वीएलएसआई रख सकते हैं, ईएल इन वीएसआई रख सकते हैं, और उसके नीचे आप ईसी इलेक्ट्रिकल विद सीएससी रख सकते हैं, आपकी चॉइस होगी। इलेक्ट्रिकल विथ सीएससी रख सकते हैं, इलेक्ट्रिकल विद सीएससी रख सकते हैं, ये आपकी चॉइस होगी कि आप क्या रखना चाहते हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ लोगों को ऐसा हो कि नहीं भैया मैं इलेक्ट्रिकल में इंटरेस्टेड नहीं हूं, तो मैं आपको ये बोलूंगा कि आप इलेक्ट्रॉनिक्स का वीएलएसआई ऊपर रखिएगा, क्योंकि वीएलएसआई इतना ज्यादा बूम कर रहा है। अगर आगे चल के आपको मास्टर्स करना हो तो गेट में जानते हो सबसे ज्यादा Cut Off किसकी जाती है इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए, वीएलएसआई की। तो आप इलेक्ट्रिकल के बजाय वीएलएसआई चूज करेंगे तो और बढ़िया रहेगा, ये आपकी चॉइस होगी। और इलेक्ट्रिकल के बजाय इलेक्ट्रिकल विद सीएससी चूज करेंगे तो ये और बढ़िया रहेगा, ठीक है। लेकिन चूंकि फीस ज्यादा है, सेल्फ फाइनेंस ब्रांच है, तो इसलिए मैंने इसको नीचे रखा है। उसके बाद अपना मैकेनिकल आ जाता है, उसके बाद आपका सिविल आ जाता है। तो आप इस तरीके से भी क्या कर सकते हैं, एक ऑर्डर दे सकते हैं। मैंने जस्ट अ जनरल ऑर्डर दिया, मैं आपको ब्रांचेस के बारे में बता देता हूं। डेटा साइंस, कंप्यूटर साइंस का स्पेशलाइजेशन है। अब ठीक है, ठीक है, डेटा एनालिटिक की जॉब भी ठीक है, डेटा साइंटिस्ट की भी जॉब ठीक है। आप सीएस के बाद इसको प्रेफरेंस दे सकते हैं, अदरवाइज आप इसे इलेक्ट्रॉनिक्स से नीचे रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। वीएलएसआई बहुत शानदार ब्रांच है, मैं बिल्कुल इसके पक्ष में हूं कि आप वीएलएसआई जरूर चूज करें अगर आपको पैसों की इशू नहीं है तो। और तीसरा मैं बात करता हूं इलेक्ट्रिकल एंड कंप्यूटर कंप्यूटर इंजीनियरिंग की, तो इसमें आपको ये फायदा होगा कि बहुत सारी कंपनियां जो कंप्यूटर के लिए आएंगी वो आपको भी अलाउ कर देंगी, और जो बहुत सारी कंपनियां इलेक्ट्रिकल के लिए आएंगी वो आपको भी अलाउ कर देंगी। लेकिन इसका एक नुकसान ऐसा भी हो सकता है कि अगर कंपनी ने बोल दिया कि नहीं हम कोर सीएससी को ही लेंगे तो electrical with CSC will not be allowed. और अगर किसी कंपनी ने बोला कि नहीं मैं कोर इलेक्ट्रिकल को लूंगा तो electrical and CSC will not be allowed, ये ध्यान रखिएगा। बट ओवरऑल ये चीज है, आप अपना अपने हिसाब से भर लीजिएगा जो आपको भरना हो, ठीक है। मैंने एक आपको आइडिया दे दिया, बाकी चॉइस आपकी है। अब बात करते हैं, अच्छा परसेंटाइल की बात करें तो देखो यहाँ पे अलग-अलग लोगों, लोगों का अलग-अलग कोटा है। Delhi वालों का, सॉरी Delhi का कोई कोटा नहीं है, सिर्फ यहाँ मुस्लिम्स का कोटा है, माइनॉरिटीज का कोटा है, और मुस्लिम वुमेन हो तो और बढ़िया बात है, इंटरनल हो तो और बढ़िया बात है, और चाइल्ड ऑफ एम्प्लॉय हो तो और बढ़िया बात है, ठीक है। और अगर मैं जनरल का, मैंने ये जो Cut Off लिखा है वो जनरल कैंडिडेट का Cut Off लिखा है, यहाँ पे सीएससी अड़तालीस हजार तक जनरल को मिली थी, ईसी सत्तर हजार तक और सिविल एक लाख छत्तीस हजार तक मिली थी। तो अगर आपकी 96 परसेंटाइल के तकरीबन बैठ रही है तो सीएससी बिल्कुल, ईसी 94 परसेंटाइल तक लास्ट ईयर के हिसाब से और सिविल 87 परसेंटाइल तक लास्ट ईयर के हिसाब से। अभी डेटा पक्का गिरेगा, गारंटेड गिरेगा, इससे भी लो रैंक पे एडमिशन होगा, 85, 85 परसेंटाइल तक एडमिशन हो सकता है। हो सकता है कंप्यूटर आपको इस बार 90, मतलब कंप्यूटर का स्पेशलाइजेशन हो सकता है आपको 93 94 पे भी मिल जाए। इट्स, इट्स डिपेंड की क्या होता है, क्योंकि तीन ब्रांच बढ़े हैं, मतलब 210 सीट बढ़ी है, और वो उन ब्रांचेस का फीस इतना ज्यादा है कि बहुत सारे लोग जो कम, सिर्फ कम पैसों के लिए जामिया में आते थे वो, वो उन ब्रांचों में जा ही नहीं पाएंगे, तो उन ब्रांचों की वजह से यहाँ पे थोड़ा सा Cut Off गिरने वाला है डेफिनेटली। अब मैं बात करता हूं अपने छठवें नंबर के कॉलेज की, that is NIT Delhi. NIT Delhi is one of the good college है ना, काफी पिछले कुछ सालों में काफी बढ़िया प्रोग्रेस रहा है इसका। अगर मैं बात करूं तो ये नई नई ही है, बहुत पुरानी नहीं है, 2010 में बनी है। कैंपस एरिया इज 51 एकड़। और अगर मैं मोड ऑफ एडमिशन की बात करूं तो आपको जेईई मेन देना है, और चूंकि एनआईटी है तो आपको जोसा से यहाँ पे काउंसलिंग करानी पड़ेगी, जोसा प्लस सीसैप। पहले जोसा से होगा और अगर जोसा में सीट बच गया तो सीसैप से भरा जाएगा। अब चूंकि एनआईटी है तो आपको पता है 50% सीट्स आर Reserved for home state categories. Home state वाले बच्चों के लिए 50% सीट रिजर्व रहता है। एनआईआरएफ ने इसको 51 की रैंकिंग दी है और Fees structure इसका 1,10,000 है। पर एनआईटीज का रूल आपको पता है, अगर आपके पेरेंट्स की इनकम 1 लाख से कम है तो फीस माफ हो जाएगा। अच्छा, वो जेएनयू में भी फीस माफ हो जाता है ना, ट्यूशन फीस पूरा माफ हो जाता है अगर आपके पेरेंट्स की इनकम 1 लाख से कम है तो। और दूसरी बात, अगर आपके पेरेंट्स की इनकम 5 लाख से कम है तो 2/3 ऑफ ट्यूशन फीस माफ हो जाता है। अगर मैं हॉस्टल फीस की बात करूं तो थर्टी एट के L P A, thirty eight के पर ईयर, एवरेज Placement 17.72। देख रहे हो कितना तगड़ा पैकेज है और हाईएस्ट पैकेज 82 एलपीए। अच्छा, ट्रिपल आईटी Delhi वाली का इससे भी तगड़ा है, अभी आगे तुम्हें दिखाऊंगा। <coughs> एनआईआरएफ डेटा के अकॉर्डिंग 163 लोग यहाँ पे लास्ट टाइम ग्रेजुएट हुए थे और उसमें से 182 लोग क्या हुए, प्लेस्ड हुए। I hope you are getting my point. अगर मैं मीडियन पैकेज की बात करूं तो 14.5 लाख एनआईटी Delhi का मीडियन पैकेज है। यहाँ पे जो ब्रांचेज हैं that is CSE, EC और ट्रिपल ई। अब यहाँ पे आप देखिए अदर स्टेट और होम स्टेट में कितना डिफरेंस आता है। होम स्टेट को 23,000 रैंक तक कंप्यूटर साइंस दे देता है और जो सिविल मिली थी वो 68,000, I think core branches भी यहाँ पर हैं, सिविल और मैकेनिकल भी, अ, एनआईटी Delhi में, और थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। अ, लोवेस्ट जो एडमिशन हुआ था यहाँ पे 68,000 रैंक पे एडमिशन हुआ था और मैकेनिकल में अदर स्टेट वालों को 95,000 रैंक तक एडमिशन मिला था और अदर स्टेट के लिए यहाँ पे 11,417 पे सीएसई बंद हो गई थी। मतलब अगर आप बाहर से हो और Delhi एनआईटी Delhi में पढ़ना चाहते हो तो कम से कम आपके 98.9 परसेंटाइल मिनिमम होने ही चाहिए, तभी आपको एनआईटी Delhi वाले एडमिशन देने वाले हैं। तो I think आप इस बात को समझ रहे होगे। अब इसके बाद जो एक बेहतरीन कॉलेज है that is for girls. अगर आप, अ, नारी हैं और तो भाई सब पर भारी हैं, अगर, अगर आप देख रहे हो, अ, तो, अ, आपके लिए बहुत ही बढ़िया कॉलेज में बता रहा हूँ, सच में एवरेज पैकेज बहुत ही शानदार है और, अ, कॉलेज का इन्वायरमेंट भी बहुत अच्छा है। अगेन, अ, टोटली गर्ल्स के लिए कॉलेज है। तो अगर मैं बात करूँ तो इस कॉलेज का मीडियम पैकेज है twelve twenty L P A, highest package है 56 एलपीए। और अगर मैं ब्रांच की बात करूं तो ये सारे branches CSE with AI, CSE electronics with AI, EC, IT, IML, mathematic, mechanical engineering और, अ, मैकेनिकल विथ एमबीए भी ये लोग कराते हैं और इनकी Cut Off से ये रही आपके सामने। अब मैं बता दूं जो अब ये इसमें जो एडमिशन का प्रोसेस है आईजीटी टू में, ये है आपका जेईई मेन के थ्रू। किसके थ्रू बच्चा पार्टी? जेईई मेन के थ्रू। और काउंसलिंग किसकी करानी होगी? एग्जाम तो जेईई मेन देना होगा और काउंसलिंग करानी होगी आपको जैक Delhi की। अब जैक Delhi में जो कॉलेजेस है मैं उनके बारे में आपको बता दूं, इनके फीस हो सकता है आपको ज़्यादा लगे, इनकी फीस थोड़ी सी ज़्यादा होगी, है ना। इनकी फीस, इनकी, इनकी जो फीस होगी ऑब्वियसली थोड़ी सी ज़्यादा होगी और हर साल बढ़ती जाती है। हर साल फर्स्ट ईयर में कम रहती है, सेकंड ईयर में थोड़ी बढ़ेगी, थर्ड ईयर में और थोड़ी बढ़ेगी, फोर्थ ईयर में और थोड़ी बढ़ जाएगी। तो इनकी फीस थोड़ी सी बढ़ती रहती है। आप एक बार देख लेना चार्ट, मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो भी बना रखा है। लेकिन यहाँ पे स्कॉलरशिप भी होती है।
यूपी गवर्नमेंट की अलग, सॉरी Delhi गवर्नमेंट की अलग स्कॉलरशिप। अगर आप अदर स्टेट के हो, यूपी वूपी के हो, तो यूपी यूपी गवर्नमेंट अलग स्कॉलरशिप देती है, कॉलेज वाले अलग स्कॉलरशिप देते हैं, ठीक है। आप टॉपर हो, तो रैंकर हो तो आपके लिए अलग स्कॉलरशिप है। अगर आप बैक बेंचर हो तो आपके लिए अलग स्कॉलरशिप है। मजाक कर रहा हूँ, बैक बेंचर के लिए नहीं है, बैक <laughs> I am just kidding. तो अलग-अलग लोगों की अलग-अलग स्कॉलरशिप इधर मिलती रहती है। तो इस्टेब्लिश ईयर जो है उन्नीस सौ अंठानवे में, छोटा सा कैंपस है, साठ एकड़ का, जाग Delhi से एडमिशन होता है। हॉस्टल फीस अड़तीस हज़ार है, मेस चार्ज आपको अलग से भरना पड़ेगा, ठीक है। एनआईआरएफ रैंकिंग वगैरह आप देख लेना, एनआईआरएफ रैंकिंग वगैरह आप इसका आईजीडीटीयू का देख लेना। I think NIRF ranking जो इंजीनियरिंग में है that is I think eighteenth है, आई थिंक एटीन्थ है। चलो चेक करते हैं, शायद टाइपर से मिस्टेक हो गया होगा। चलो इसका तो एनआईआरएफ रैंकिंग बहुत बढ़िया था। कभी-कभी टाइपिंग में एरर हो जाता है, उसके लिए बिल्कुल क्षमा करिएगा, पर ज़्यादातर डेटा मुझे याद रहता है। सॉरी, इसकी NIRF ranking, this is all about engineering. यहाँ से आप एनआईआरएफ रैंकिंग सबकी देख सकते हैं और यहाँ से आप एनआईआरएफ की वो भी देख सकते हैं कि किसका एनआईआरएफ कितना है, ठीक है। और आप सर्च भी कर सकते हैं अगर ये टॉप हंड्रेड में हो तो। नहीं, ये टॉप हंड्रेड में नहीं है, आई थिंक ये एक सौ एक वाले बैंड में होगी, वन फिफ्टी वन, ठीक है, जस्ट चेक इट, ठीक है, ठीक है। तो आई थिंक वन फिफ्टी वन चेक कर लेना एनआईआरएफ रैंकिंग इसकी आई थिंक बढ़िया थी, ठीक है। अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ स्टूडेंट ग्रेजुएट की, तो तीन सौ पैंतीस ग्रेजुएट हुए थे और उसमें से तीन सौ ग्यारह प्लेस्ड हुए थे। अब सोचो तीन सौ पैंतीस में से तीन सौ ग्यारह लड़कियां प्लेस्ड हो गई थी। भाई कितना बढ़िया एवरेज पैक, कितना बढ़िया Placement परसेंटेज है, यू कैन सी हियर। और इनका मीडियन सैलरी तो मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया कि मीडियन सैलरी बीस लाख का है, हाईएस्ट सैलरी छप्पन लाख का है। और अगर आपको एडमिशन लेना है तो अंठावन हज़ार रैंक तक सीएससी और छाछठ हज़ार रैंक तक आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल जाएगा अगर आपने Delhi से पढ़ाई करी है तो। और, अ, MAE mechanical and automation engineering आपको एक लाख रैंक तक मिल जाएगा। Mechanical and automation engineering plus MBA, चार साल प्लस दो साल का एमबीए आपको एक लाख रैंक से ज़्यादा भी मिल जाएगा। तो ओवरऑल अगर आपके नाइन्टी परसेंटाइल तक भी हैं और आप Delhi से हो तो आपको इजीली इस कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा।
अदर स्टेट के लिए बताऊं तो अदर स्टेट वालों की तो किस्मत फूटी है, बहुत लो रैंक पे इनकी सीट क्लोज हो जाती है। लेकिन एक चीज़ है, जोसा जैक Delhi में जो स्पॉट counselling होती है, you can participate there. हाँ, स्पॉट counselling में कई बार ऐसा होता है कि इनका भी पचास साठ हज़ार रैंक तक अदर स्टेट में भी एडमिशन हो जाता है, बट स्पॉट राउंड के लिए आपको बकुलों की तरह नज़र गड़ा के बैठा रहना पड़ना पड़ेगा। कई बार ऐसा होता है कि कुछ भी हाथ ना लगे और कई बार ऐसा होता है कि कुछ तगड़ा हाथ लगे, इतना कि नॉर्मल राउंड में आप उसे कभी पा भी नहीं सकते हो। तो स्पॉट राउंड की counselling जो होती है जैक Delhi की, उसमें आपको बगुले की तरह नज़र लगा के गड़ा रहना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। अब मैं बात करता हूं चौथे नंबर के कॉलेज पे। वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो रही है, सॉरी फॉर that. चौथे नंबर का कॉलेज है आपका, जल्दी जल्दी खत्म करते हैं। चौथे नंबर का कॉलेज है आपका triple I T Delhi. Triple I T Delhi बहुत ही शानदार कॉलेज है, कैंपस एरिया बहुत ही छोटा है, पढ़ाई के लिए मतलब इस, इसका कोडिंग कल्चर बहुत ही शानदार है। Indraprastha institute of information technology है ये, ट्रिपल I T वो वाला नहीं है जो जोसा में मिलता है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं हुई है, कंफ्यूज नहीं होना है। अगर मैं बात करूँ तो कैंपस थोड़ा छोटा है पर ठीक है, और थोड़ा सा बिजी शेड्यूल है काफ़ी, मतलब यहाँ के बच्चों से जितनों से बात करा काफ़ी लगता है बड़ा बिजी है इसमें, किसमें मतलब अपने प्रोफेसर्स के काम में, तो थोड़ा सा वो जो फ्री माहौल चाहिए होता है, सरकारी नौकरी की तैयारी करना हो या कुछ स्टार्टअप के लिए सोचना हो, जैसे डीटीयू और एनएसयूटी में मिलता है, वो फ्री माहौल मुझे लगता है कि यहाँ शायद ना मिल पा रहा हो। बट बाकी तो खैर अगर कोई यहाँ से हो तो ज़रूर बताएगा अपना एक्सपीरियंस। अगर मैं मोड ऑफ एडमिशन की बात करूँ तो जेईई मेन है इसका मोड ऑफ एडमिशन, और जेईई मेन होने के बाद से आपको counselling करानी है जैक Delhi की, आपको जैक Delhi की counselling करानी है जेईई मेन का एडमिशन होने के बाद से। Fees structure है 4.25 एलपीए, हॉस्टल फीस है बयालीस हज़ार पर सेमेस्टर, और मेस का चार्ज आपको तीन मतलब थ्री <coughs> तैंतीस सौ पचास रुपये मेस का चार्ज आपको अलग से देना पड़ता है ट्रिपल I T Delhi में। ट्रिपल I T Delhi में, Delhi नो डाउट काफ़ी महंगा है, लेकिन यहाँ पे ट्यूशन फीस वेवियर भी है। अगर आपके पेरेंट्स की इनकम एक लाख से कम का है तो आप एक बार इनकी website पे जाके सारा पढ़ लीजिएगा। सिर्फ पैसा कि अरे बहुत महंगा है मैं तो अप्लाई नहीं करूंगा, ये सोच के अप्लाई नहीं करना है। अगर आप गरीब हैं तो उसके लिए रिलायबिलिटी भी है, पहले आप देखिए क्या क्या रिलायबिलिटी है, क्या क्या ऑफर्स हैं, क्या क्या स्कॉलरशिप है जो ट्रिपल I T Delhi के बच्चों को ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, ताकि ये गरीब बच्चा भी आके यहाँ पढ़ सके। तो सिर्फ फीस देख के नहीं भागना है, पहले जाके उनकी website पे देखिए। अब परसेंटेज Placement दिखाता हूं। 355 बच्चे थे जिसमें से 340 बच्चे प्लेस्ड हो गए। बताओ सिर्फ और सिर्फ 15 बच्चे ऐसे रहे होंगे जो प्लेस नहीं होंगे, या फिर वो <coughs> क्या रहे होंगे, अपने हायर स्टडीज या कहीं और चले गए होंगे। तो 355 में से 340 बच्चे अगर प्लेस्ड हो गए तो ये तो बहुत बड़ा नंबर है। और Government Engineering College में इसकी रैंकिंग 30 है, एन आई आर एफ आई में 75 है, और QS world ranking South Asia में 78 है, एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में 137 है। तो काफ़ी सही कॉलेज है, research best college, research based है कॉलेज।
अब मैं बात करता हूं और इसका पैकेज की बात कर, कर लेते हैं तो इसका एवरेज पैकेज 25.39 एलपीए है, 25 लाख से ज्यादा का इसका एवरेज पैकेज है। Highest package 51 LPA in India. और ओवर अगर मैं इंटरनेशनल पैकेज की बात करूं तो 1.83 करोड़ का इंटरनेशनल पैकेज था। ये कुछ ब्रांचेज हैं जिसमें से यहाँ पे ये जैक दिल्ली की काउंसलिंग मैंने ऐसी देखी जहां पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी CSAI की सीट पहले बंद होती है, कंप्यूटर साइंस बाद में बंद होती है। लोग सीएससी से ज़्यादा चॉइस करते हैं सीएससी एआई का, ये बात यहाँ देख लीजिएगा। बाकी दूसरे कॉलेजों में जनरली मैंने देखा है कोर सीएससी पहले बंद होता है, एआई लोग बाद में लेते हैं। यहाँ पे लोग एआई पहले लेते हैं, सीएससी बाद में लेते हैं। तो ये देख लीजिए, अगर आपको सीएससी चाहिए तो कम से कम 98.9 परसेंटाइल आपका होना चाहिए। और अगर आप यहाँ के किसी में जस्ट एंट्री मारना चाहते हो और आप जनरल हो तो भाई 96.8 परसेंटाइल प्लस आपको लेना होता है, ठीक है। अगर आपने ओलंपियाड वगैरह क्वालिफाई किया है तो उसके कुछ पॉइंट्स भी हैं, आप इसका रूल बुक पढ़ लीजिएगा या मैंने इस पे एक डिटेल वीडियो बनाया है, जस्ट लुक फॉर दैट. तीसरे नंबर का कॉलेज अपना दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी, काफी शानदार कॉलेज, मतलब यार कॉलेज लाइफ शानदार, फेस्ट वगैरह दबा के होते हैं, ठीक है। <coughs> अगर मैं इस्टेब्लिश की करूं तो भाई उन्नीस सौ अंठानवे में इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। Mode of admission JAC Delhi, शायद इससे पहले इस्टेब्लिश हुआ था, चेक कर लेना। Fees structure two point three LPA per year, लेकिन ध्यान रखना इसका भी फीस जो है दो लाख तीस हजार पर सालाना है, लेकिन इसका फीस क्या होता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, हर साल थोड़ा थोड़ा बढ़ता है। अगर मैं हॉस्टल फीस की बात करूं तो सिक्सटी थाउजेंड पर ईयर, ज्यादातर बच्चों को तो मैंने फ्लैट पे ही रहते देखा है। अगर मैं इस फी की बात करूं तो भाई चौंतीस हजार आठ सौ टेन मंथ के लिए, ठीक है। Average package 16.71 LPA, median salary 11 LPA, highest salary 82.05 LPA। पिछली बार नंबर ऑफ यहां से जो नंबर ग्रेजुएट हुए थे वो 2041 थे और नंबर ऑफ प्लेस्ड उसमें से 1800 लोग प्लेस्ड हो गए थे। अब आपके मन में एक सवाल आएगा <coughs> कि भाई यार ट्रिपल IT Delhi से ऊपर आपने इसको रखा हुआ है और इसका पैकेज तो ट्रिपल IT Delhi की तुलना में बड़ा कम दिख रहा है। नहीं नहीं ऐसा नहीं है, यहाँ पे ब्रांचेस भी बहुत इन्वायरमेंटल है, बायोटेक्नोलॉजी है, प्रोडक्शन है, सिविल है, केमिकल है, मैथ मैकेनिकल एंड ऑटोमेशन इंजीनियरिंग है, इंजीनियरिंग फिजिक्स है। तो यहाँ पे देखो कंप्यूटर की कुछ ही ब्रांचेज हैं, सी एस है, I T है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है और mechanical and sorry computational mechanics है। तो उसके अलावा बहुत सारी कोर ब्रांचेज हैं और बहुत सारी ऐसी भी ब्रांचेज हैं इन्वायरमेंटल बायोटेक जिसमें थोड़ा Placement कम ही रहता है, तो इसकी वजह से ओवरऑल जो Placement होता है वो डिग्रेड हो जाता है, ठीक है। बाकी तो Placement काफ़ी अच्छा है अगर यहाँ के कंप्यूटर साइंस, IT या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आप हो तो। अगर मैं <coughs> Cut off की बात करूं तो होम स्टेट का तेरह हजार पे बंद हुआ था, ईसी का इकतीस हजार पे बंद हुआ था और इन्वायरमेंटल में एक लाख रैंक तक एडमिशन हुआ था। मतलब अगर एंट्री मारना है आपकी 90 परसेंटाइल भी है तो भी आराम से एडमिशन होने की संभावना है। लेकिन अदर स्टेट की किस्मत फूटी, बहुत <laughs> लो रैंक पे इनकी सीटें बंद हो जाती हैं अदर स्टेट वालों के लिए। लेकिन फिर भी बाहर के सबसे बाहर अगर जोसा के बाद लोग सबसे ज्यादा लोग दूसरी चॉइस अगर कोई करते हैं तो जैक दिल्ली की करते हैं, क्योंकि जैक दिल्ली के कॉलेजेस काफी अच्छे हैं।
नेक्स्ट पे अपना एनएसयूटी, एनएसयूटी के दो और कैंपस है, एक, अ, ईस्ट कैंपस है, एक वेस्ट कैंपस है, और इसका फीस है, ये सारा कुछ मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और number of graduating student last year नौ आठ सौ छियानवे थे, जिसमें से 826 बच्चे प्लेस्ड हो गए थे। मीडियम सैलरी 16 एलपीए का था, हाईएस्ट सैलरी 1.25 सीआर का था। काफी शानदार कॉलेज है, लेकिन इसके जो बाकी दो कैंपस हैं वो उतने अच्छे नहीं है जितना कि इनका है, इनका जो मेन कैंपस है। लेकिन बात यह है कि, अ, जब बच्चों से बात किया तो एवरी वन वाज सेइंग कि भाई तीनों कैंपस का प्लेसमेंट जो है एक साथ होगा। दो अलग अलग कॉलेजों को इसने क्या कर लिया, इस एनएसयूटी ने एक्वायर कर लिया। और ब्रांच आप देख सकते हो जहां पे एक स्टार लगा हुआ है वो आपका है <coughs> ईस्ट कैंपस, और जहां पे दो स्टार लगा हुआ है that is your west campus. और यहाँ ये इनकी Cut Off रही तो यू कैन सी हियर। अब बारी है अपने बेस्ट कॉलेज की, <laughs> जो Delhi में सबसे best engineering college है, दैट इज आईआईटी Delhi. अब बताने की कुछ जरूरत नहीं है, सबको पता होगा व्हाट इज आईआईटी Delhi, और हर एक बच्चे का ड्रीम है आईआईटी बॉम्बे के बाद अगर दूसरी ड्रीम होती है कंप्यूटर साइंस की तो दैट इज आईआईटी Delhi. अगर मैं बात करूं तो भाई साहब ओवरऑल रैंक 4 है, इंजीनियरिंग में रैंक 2 है, मैनेजमेंट में रैंक 4 है, रिसर्च में रैंक 3 है। भाई साहब बहुत ही शानदार कॉलेज, और पता है आईआईटी में पढ़ना है, आईआईटी में जो लोग पढ़ने जाते हैं उनको फीस की टेंशन नहीं होती है। पहली चीज, अगर आपके पेरेंट्स की इनकम 1 लाख से कम है तो फीस पूरा माफ। <coughs> और बाकी दूसरी चीज जो है कि आईआईटी का नाम ही काफी है। ओके, तो दिस इज अबाउट कि हॉस्टल फीस कितना है, फलाना ढमकाना कितना है। और हाँ, कैंपस एरिया थोड़ा छोटा है चूंकि Delhi में है तो Delhi में जगह का बहुत लिमिटेशन है। 1961 में इसको स्टार्ट किया गया था। कैंपस एरिया आपको 320 एकड़ का ही देखने को मिलेगा और 685 बच्चे में से 621 बच्चे यहाँ प्लेस्ड हुए थे। अगर मैं मीडियन पैकेज की बात करूं तो दैट इज 20.5 LPA, average package 17 LPA, highest package 1.0, uh, uh, CR। और सीएसई में यहाँ पे जो एडमिशन होगा आपका जेई एडवांस से होने वाला है, जेई एडवांस से होने वाला है। सीएसई 118 रैंक पे बंद हो गई थी और 5 साल की 185 रैंक पे, और बायोटेक जो लास्ट एडमिशन हुआ था वो 5687 जेई एडवांस में बंद हुई थी। और ये रहा ब्रांच जो यहाँ पे आपको प्रोवाइड होने वाला है। तो this is all about top 10 engineering college. इनकी लिस्ट है, आप यहाँ पे देख सकते हो टॉप 10 इंजीनियरिंग कॉलेजों के बारे में जिनके बारे में अभी हमने जाना। तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसमें से कौन सा कॉलेज आपको बेस्ट लगा, तो tell about this. Okay guys, तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आप चाहते हो कि भैया Delhi के टॉप 15 से लेके टॉप 20 बेस्ट प्राइवेट कॉलेजों की लिस्ट दे दो मेरे को, तो बिल्कुल बताइएगा, मैं जरूर दे दूंगा। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो बोर्ड के परसेंटेज पे भी एडमिशन लेते हैं, I will definitely tell you. Okay guys, I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।